Now we will see instrumental purposes and opportunistic hedonism. Instrumental purpose ये है, जैसे हमने अर्ज किया दूसरी स्टेज में गिव एंड टेक का रिश्ता जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे। Acts are usually regarded as instrumental means to serve one's needs and interests. अगर हम किसी की भलाई इसलिए कर रहे हैं कि दूसरा भी बदले में हमारी भलाई करेगा, तो हम इसको इंस्ट्रूमेंटल या काम निकालने वाली अखलाकियात कहेंगे। अब तो ये बड़ों में भी बहुत ऐसा होता है, लेकिन बच्चों में ये ख़ास तौर पे ऐसा होता है कि वो अपनी भलाई की खातिर, अपने इंटरेस्ट को मीट करने के लिए, अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए दूसरों के साथ भलाई करते हैं। People at this stage tend to help others who are in desperate situation. थोड़ा सा उनको लगता है कि जिसको इस वक्त ज़्यादा ज़रूरत है उसकी मदद करनी चाहिए, क्योंकि जैसे हमने अर्ज़ किया वो थोड़े एम्पैथेटिक अब ज़रूर हो गए हैं, दूसरों के इंटरेस्ट को और नीड्स को समझना शुरू हो गए हैं। If the situation is not clear that help is beneficial, then the actor would stick to the rule, mind your own business. अभी भी अगर उनको लगता है कि उनका कोई एक्शन, को, को, कोई कुर्बानी, कोई बात ऐसी जो वो दूसरे के लिए करेंगे उससे उनको फ़ायदा नहीं होने वाला, तो फिर वो नहीं करेंगे। फिर वो सोचेंगे माइंड योर ओन बिजनेस, भाई ठीक है मैं अपने काम से, आप अपने काम से। मतलब उनकी भलाई सिर्फ अपनी भलाई तक महदूद है, वो दूसरे का भला इसलिए कर रहे हैं कि वो बदले में उनके साथ भलाई करेगा। अगर उनको इस बदले की उम्मीद नहीं है, मसलन आप जैसे मैंने अर्ज़ किया कि एक बच्चे के पास केक है, एक के पास बिस्किट है, वो बिस्किट वाला केक वाले को इसलिए दे रहा है कि ये थोड़ा केक मेरे साथ शेयर कर देगा, और अगर उसको लगता है उसके पास कुछ भी नहीं, सिर्फ मैं ही अपने दो बिस्किट में से एक उसको देने जा रहा हूँ, तो ये मुश्किल है। तो कुछ बच्चे इस स्टेज पे होते हैं कि वो थोड़ा सा लॉन्ग टर्म सोच सकते हैं कि हो सकता है इसके पास बाद में बिस्किट आए और फिर ये मेरे साथ शेयर कर ले, वरना वक्ती तौर पर ही बच्चे आमतौर पर ज़्यादा सोचते हैं। The perspective of judgement is individualistic. तो जो फैसला करना है, जो डिसीजन मेकिंग करनी है आपने, वो अपनी ज़ात की वजह से करनी है। उनको लगता है कि मैं इम्पॉर्टेंट हूँ और जो कुछ मेरे लिए अच्छा है मैं बस वही करूँगा, uh, दूसरों की अभी भलाई का उसको कोई ख्याल नहीं है। Opportunistic Hedonism जो है ये और भी थोड़ा सा सीवियर केस है। People at this stage are holding a concrete individualistic perspective. यहाँ पे वो समझते हैं कि हमारी ज़ात दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा अहम है, हम अप, हमें अपना फ़ायदा करना है। अगर कोई ऐसी बात है जिसमें हमारा फ़ायदा नहीं है तो ख्वाह दूसरों को नुकसान भी पहुंच जाए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। देखिए ये जैसे हमने अर्ज़ किया।
कि अर्ली चाइल्डहुड में हमने ये एथिकल और मॉरल कंसिडरेशंस बच्चों के अंदर पैदा करनी है। अगर ये सोच बचपन से, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि भाई मेरे इंटरेस्ट पे कोई और कुर्बान हो जाए तो मेरा इंटरेस्ट पूरा होना चाहिए, बड़ी ख़तरनाक सोच है जो बाद में जाके जब एडल्ट्स में जाती है तो पूरे मुआशरे के लिए एक बीमारी की सूरत बन जाती है। तो अब देखिए, अभी जो बच्चा है चूँकि उसको फर्दर बहुत सी भलाई के बारे में और उस कॉन्सेप्ट के जो बाद के जो उसके नताइज हैं उसके बारे में उसको इल्म नहीं है, तो वो अभी अपनी ज़ात के अंदर गुम है। People believe that life is a zero sum game. उनका ख्याल है कि कुछ दे के या ले के सब बराबर हो जाता है, हम किसी से किसी को सिर्फ दे नहीं सकते हर वक्त, ज़रूरी है कि हम उससे फ़ायदा भी हासिल करें। So what one person gains someone else has to lose. अगर मैं कुछ दूंगा तो फिर कहीं ना कहीं इसका नुकसान भी मुझे होगा। So put it in an extreme form means better for others to die for me to live if necessary. सबसे ख़तरनाक सिचुएशन ये है कि आप अपनी जान की खातिर, अपने फ़ायदे की खातिर दूसरों का नुकसान करें। और छोटे बच्चों को आप अक्सर देखते हैं कि वो अप, अपने लिए खिलौना छीनने के लिए या अपने लिए कोई ग़िज़ा का टुकड़ा या कुछ भी व्हाटएवर छीनने के लिए दूसरों को मारते हैं, पीटते हैं, धक्का देते हैं, गिराते हैं या छीन के भाग जाते हैं। ये वो रवैये हैं जिनको वहीं पर उन दुरुस्त किया जाना चाहिए, उनकी इस्लाह की जानी चाहिए। वरना जैसे मैंने अर्ज़ किया, इब्तदाई उम्र में ये कॉन्सेप्ट है ही यही कि बच्चा ये सोचता है कि उसकी ज़ात सबसे इम्पॉर्टेंट है, अगर उसका इंटरेस्ट पूरा नहीं हो रहा तो फिर किसी का भी नहीं होना चाहिए। So they are Machiavellian in maintaining their survival. तो ये हमारे वो फिलोसफर हैं जो कहते हैं कि भाई आ, अपना फ़ायदा देखो, अपनी ज़ात को बचाने के लिए, अपनी सर्वाइवल के लिए जो करना है करो, बाकी जो हैं वो अगर कोई फ़ायदा नहीं उठा रहे या कोई आ, आपकी ज़ात से उनको कोई यानी इसलिए नुकसान पहुंच रहा है कि आपका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, तो बिल्कुल आप अपने आप को आज़ाद रखें और अपना बिज़नेस जो है वो देखें। दूसरों का फ़ायदा करने की कतन आपको ज़रूरत नहीं है, ख़ास तौर पे अपनी कुर्बानी दे के। तो सो ये रवैया जो बच्चों के अंदर पैदा होता है, इसको शुरू से ही दुरुस्त करना हमारी ज़रूरत है।